भारत की महान पौराणी कथाओं का संगर सब्स्ट्राइब करें भक्ती कथा परमदेव श्री महागडेश ने तो कहा था कि वे कैलाश की और जा रहे हैं किन्तु कैलाश पर तो उनका एक भी परमपावर्चिन नहीं दिखाई परता भगवान भोले नाथ अपनी समाधी में लीन है और माता पार्वती भी दिखाई नहीं दे रही है आद तो और कि सोगह योंगे परमदेव श्री महागडेश नारायण नारायन अपार है परमदेव है परमदेव के दर्शनों के लिए मेरी अविलाशा बढती ही जा रही है कि उनसे दर्शन दे श्री महागाडेश मुझे दर्शन दें श्नामँ श्नामाख श्योए चिभाए जा नारायने घड़ हो नारायन, नारायन सर्व मंगल मांगल्य, शिवे सर्वार्त साधिकी, शरन्ये त्रियंबके गोरी, नारायनी नमोस्तुति. नारायन, नारायन, भला इस नारत के सवभाग्य में, ऐसी कौनसी बाधा आ गई है, कि संसार की महाशक्तियां उसे आशिर्वात देने की चुक नहीं है, नारायन, नारायन, शिरी महागडेश भी माता के कक्षि में दिखाई नहीं दे रहे हैं। देवर्शी नारत देवर्शी नारत जय जय शिरी महागडेश आप मुझे ढूंड रहे हैं न देवर्शी परंतु मैं ढूंडने पर भी आपको दिखाई नहीं दूंगा। नारायन, नारायन, ऐसा क्यों प्रभू। क्या आप अपने आशिर्वास से इस नारत के सवभा के कोश में व्रिद्धी करने के चुक नहीं है। बात ये नहीं है देवर्शी। नारायन, नारायन, श्री महागडेश तो बात क्या है। देवर्शी, आपको भली भाती ग्यात है कि माता पार्वती के पुत्र के रूप में मेरे दिव अफदार धारन करने का समय अब निकट आ गया है। नारायन, नारायन, श्री महागडेश। आपके दिव अफदार धारन की प्रतिक्षा तो ये संसार ना जाने कब से कर रहा है प्रभू। किन्तु मेरा कहा आप शमा करें। आपके अफदार धारन करने से मुझे दर्शन ना मिलने का क्या संबंदे प्रभू। संबंध है देवर्शी, अब मेरे प्रत्यक्ष दर्शन माता पारवती के पुत्र रूप में दिव अवतार लेने तक किसी के लिए संभव नहीं होंगे। मैं समझ गया प्रभू, अर्थात आपके अवतार धरण करने का अशुब अपसर अतिनिकट आ गया है। नारायन, नारायन…किन्तु परमदेव, क्या आपने माता पारवती को आश्वस्त किया है? हमने अपने वचन का पालन किया है। कि आप हमारे वचन पर शंका क्यों कर रहे हैं देवर्शी? नारायन नारायन शंका नहीं प्रभु ये तो मैं जिग्या सावश आप से पूछ रहा हूँ भला आपके वचन पर शंका करने का दुस्साहाद ये दीन ही नारत कैसे कर सकता है किन्तु प्रभु में किन्तु क्या देवर्षी फिए श्री महागड़ेश यदी आपने माता पारवती को आश्वस्य किया हो ता तो माता पारवती इस समय ध्यान में खोई ना रहकर आपको पुत्र रूप में पाने की आनन से आनन्दित होती कैलाश पर शांती एवं निरवता के स्थान पर माता का मम्ता मैस्वर भूच रहा होता ना रायन, ना रायन उद्विग्न ना हो देवर्शी धेवादी देव महादेव का ये कैलाश शिग्री माता और पुत्र के आलोकिक और निष्चल प्रेम का साक्षि बनेगा ना रायन, ना रायन हे श्री महादेश इतना तो आप बता दें कि ये शुब सूचना सुनकर भी माता पारवती किस ध्यान में खोई हुई हैं हमारे ही ध्यान में खोई हैं देवर्शी परंतु विधी के विधान के अनुसार हम माता पारवती के गर्ब से अवतार नहीं लेंगे ना रायन, ना रायन अर्थाश्री महादेश हमारा अवतार विचितर परिस्थितियों में होगा देवर्शी अर्थात विचितर परिस्थित्यों का रहस्य हम इस समय आपको बताने के चुक नहीं है क्योंकि रहस्य बता दिया गया तो उसकी विचित्रता का अंध हो जाएगा नहां रायन नारयन परमदेव इस जिग्यासु नारत पर कुश्टो क्रिपा करें अन्यथा आपके रहस्य को जानने के चक्कर में इस नारत के हिर्दय को शांती नहीं मिलेगी दिवर्शी इस समय तो आप अपने चित्त की शांती के लिए इतना ही समझ ले कि हमें उन विचित्र परिस्थितियों को उत्पन करने का उपाय शिग्र ही करना होगा शिग्र? अर्थात? अर्थात आपके प्रश्णों से मुक्ती मिले तो हम विचित्र परिस्थितियां उत्पन करने का उपाय करें विचित्र परिस्थित्यां भी महागणेश की लीला का ही एक आंग थी श्री महागणेश की इस लीला का सीधा प्रभाव देवी पार्वती के माता पिता पर होना निश्चित था महागणेश ने पार्वती की माता महारानी मैना को इतना व्याकुल कर दिया कि वे निरंतर पार्वती के विशे में सोचने लगी महरानी मैना की अत्यधिक व्याकुलता को देख कर निश्चित ही हिमाले राज का चिंतित होना स्वभाविक था चिंतित हिमाले राज मैना को ढूनते हुए उद्यान में पधार रही है माराज हिमालाए आजी ये उद्यान में पधार रहे है आप हमें बिना बताएं यहां उद्ध्यान में चलिया है महारानी आप के नवी चारों में खोई हुई हैं महराज आप अपने राज का आज में इतने अधिक व्यस्थ हो गए कि आपको अपने प्राणों से भी प्रेव पुत्री पारवती का स्मरण नहीं रहा यह आपने क्या क्या दिया महरानी मेरे जीवन का तो एक भी खुक्षण ऐसा व्यतीत नहीं होता जब मैं अपनी प्रेव पुत्री पारवती का स्मरण ना करूं स्वामी कितनी आराधना तथा प्रतीक्षा के पश्चात परम देश्री महा गणेश के कृपा से हमने पारवती क को प्राग किया था परंतु जब से पारवती पति ग्रह गई है हमें हमें भूली गई है स्वामी मेरा मन पारवती से मिलने के लिए व्याकुल हो रहा है चलिए स्वामी यदि वो हिमाच्य लोटने की इच्छुब नहीं है तो हम चलकर उससे मिलते हैं किन्तु महारानी विना शिव शंकर की इच्छा के हमारा कैला जाना उचितना होगा जी शर्शंकरके इच्छा के हमक पत्तंक अपनी omosat旅 से दुर रह सकते हैं निष्चिति उने हमारी व्याकुलता का ज्यान होगा है आप धह्रय धारं करें म्हारानी कि कि शीफ शंकर कि कृपा से कि हम एकएलास जाने का निमंतरन आवश्य प्राप्ट होगा अपने प्राणुं से भी प्रेय। पुत्री पार्वती से मिलने के लिए आप और धैरी धारन नहीं कर सकती véritable है माता-पिता अपने पुत्री से मिलने के लिए कभी भी जा सकते हैं आपने सत्य कहा महारानी लोग परंपरा के अनुसार माता-पिता को विभा के पश्चाहत अपनी पुत्री से मिलने में कोई बंधन नहीं है किन्तु महारानी हमने अपनी पुत्री पार्वती का विभा इस ल प्रणाम महराज, ख्षमा करें महराज, हम अपनी उद्विगनता पर नियंत्रन न रख सके, असमें यहां आने के लिए हमें ख्षमा करें पार्वती की प्रिय सक्कियों जया और विच्या, ऐसी कौन सी उद्विगनता थी जिसके कारण, आप दोनों को इस समय हमारे सम्मुक उपस्तित होने का निरने लेना पड़ा? महराज, अपनी प्रिय सक्की पार्वती से मिलने के लिए हमारा मन अत्यंति व्यक्र है हाँ महराज, सक्की पार्वती के बिना हमारा जीवन शुन ने दिखाई पड़ रहा है हमें अपनी प्रिय सक्की पार्वती से मिलने के लिए कैलाज जाने की आज्या दे महराज, हम पर कृपा करें महराज यदि शेग्र हमें प्रिय पार्वती के धर्शन ना मिले तो हम व्यगरता में अपने प्रांट त्याग देंगी जया विच्या महाराणी मैंना भी इस समय पार्वती से ही मिलने की बात कर रही थी क्या तुम दोनों को हमारे वार्टालाप का ज्यान था नहीं महाराज हमें आपके वार्टालाप का तनिक भी ज्यान नहीं था सत्य तो यह है महाराज कि कई दिनों से हम कैलाज जाने की योजना बना रहे थी परन्तु आपसे आज्या प्राप्त करने का सहास नहीं हो रहा था हमें आज्या दे महाराज हम प्रिये सकी पार्वती से बिना मिले अब जीवित नहीं रह सकेंगी महाराज ऐसा प्रतीत होता है कि शिव एच्छा के कारण ही जया विजया के भीतर पार्वती के दर्शनों की व्यग्रता जन्मी है इन्हें आज्या दे महाराज इनके क्यालाश जाने से हमें शिव शंकर की इच्छा का ज्यान प्राप्त होगा शिव शंकर की इच्छा का तो प्रश्नी ही नहीं है महारानी, हम तो शिव जी के आग्या लेकर प्रिये सकी पार्वती को यहां लेकर आएंगे जया, पार्वती शिव से अभिन्न है, संभव है, शिव शंकर पार्वती को यहां भेजना, स्विकारन करें एसी स्थिती में तुम उझसे निवेधन करना कि हम दोनों भी पार्वती से मिलने को व्यग्र हैं आप धन्य है महारानी केलाज जाने की अनुमती देखर आपने हमारी प्राणों की रक्षा कर ली आपकी जै हो महाराज, आपकी जै हो महारानी परम देवश्री महा गणेश की क्रपा का चमत का देखा आपने परम देश्री महा गणेश की क्रपा से पुत्री पार्वती से मिलने का मार्ग स्वयम ही बन गया कर दो कर दो कर दो स्वामी आप बहुत लंबे समय तक मौन है न जाने किन गंभीर विचारों में खोए हैं क्या मैं आपकी इस गंभीरता का कारण जान सकती हूँ देवी सरस्वती कभी कभी हम अपने बनाए विधान पर स्वेम ही चकित हो जाते हैं इस समय हम आप त्रिदेवियों के विशे में ही विचार कर रहे थे हम त्रिदेवियों के विशे में सोचने की क्या वश्यक्ता आप पड़ी है स्वामी नारायन नारायन प्रणाम परंपिता प्रणाम माता तुम जो जिग्यासा लेकर प्रहमलोग आये हो नारद वही जिग्यासा देवी सरस्वती के मन में भी उठ रही है नारायन तब तो प्रंपिता मेरी जिग्यासा का निश् juicy ही समाधान हो जाएगा नारायन चतुर नारद कि देवी सरस्वती की आर में तुम अपनी जिस जिग्यासा का शमन करवाने के दो या शुक हो कि देवर्शी आप स्रीहरी विष्णु के स्रीमुक से हम त्रीदेवियों के विशय में क्या सुनकर आये हैं तनिक मुझे भी तो बताएं ना रायन ना रायन परमपिता इस प्रश्ण का उत्तर तो आप ही दें कृप्या मुझे इस धर्मसकट में ना डालें ना रायन ना रायन सत्य तो यही है परमपिता कि मैं यही ग्याद करने आया था कि आपने त्रीदेवियों के विशय में ऐसा विशित्र विधान क्यों बनाया है नारद अपने अज्ञान में तुम हमारे द्वारा निर्मित विधान को विचित्र कहकर हमारी उपेक्षा कर रहे ह। शमा परमपिता शमा परमपिता अपनी जिग्यासा की इद्विग निता में मुझसे भूल हुई है मेरी भूल पर मुझसे रुष्ट ना हो परमपिता, मुझे अज्ञानी और मूर्बुद्धी समझ कर शमा करें परमपिता, मुझे शमा करें नारद, परमदेव स्री महा गणेश के इच्छा संसार में हर विधान, प्रकृति, धर्म, सब्भ्यता, संस्कृति और संसार के हित्मे ही निर्धारित किया जाता है इस कारण, त्रिदेवियों के संबंद में निश्चित विधान पर प्रश्न अथ्वात्तार करना अनुचित है नारायन, नारायन स्रीहरी विश्णु ने तुम्हें प्रतीक्षा करने का परामश दिया था ना स्रीहरी के परामर्ष को आदेश मान कर प्रतिच्छा करना ही तुम्हारे लिए उचित होगा नारण चो आक्या परंपिता प्रणाव माता नारायन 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 शीमन नारायन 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 ब्रम्हदेव, देवर्शी नारत भी अधुरी बात कहकर चले गए, अब आपको मेरी जिग्यासा का समाधान करना ही होगा। देवी सरस्वती, अपनी जिग्यासा के समाधान के लिए आपको स्री महा गणेश के दिव्य आवतार धारन करने तक प्रतीक्षा करनी होगी। ऐसा क्यों स्वामी? ज्ञान और विद्या की अधीष्ठात्री देवी सरस्वती, हम इस समय आपकी जिग्यासा का समन करने में विवश्व हैं। और हमें विश्वास है, आप हमारी विवश्था को अन्यथा नहीं लेंगी।